Hello and good evening guys, मैं सुनील कृष्णा CHAHAL ACADEMY पर आपके लिए लेकर आया हूं Uttar Pradesh की इतिहास का आखिरी सेशन। इस सेशन में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से कितने सारे मूवमेंट्स हुए बुलेट पॉइंट्स में। जैसा कि हम लोगों ने अभी तक आप लोगों ने देखा होगा, ये हमारी कौन सी क्लास है, तेरहवीं क्लास है, और ये फाइनल हमारा कवर अप करेगा लास्ट सेशन। ठीक है, याद रखिएगा। अभी तक हम लोगों ने जितनी भी चीजें पढ़ी वो देखा कि ब्रिटिश का अवध पर कंट्रोल, ब्रिटिश का मुगल्स पर कंट्रोल, ब्रिटिश का अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का डोमिनेशन, डोम, उसको डोमिनेट कर देते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि क्राउन आकर अपना सारा कवर अप करती है। इसके अलावा हमने देखा कि अवध के किसान का जो है विद्रोह, अवध किसान सभा, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों ने अलीगढ़ नेशनल मूवमेंट देखा, और हम लोगों ने ये भी देखा कि Uttar Pradesh में एक देवबंद अभियान भी चल रहा था, ठीक है, क्योंकि मुस्लिमों के उत्थान के लिए। और अब इतनी सारी ब्रिटिश की हरकतें Uttar Pradesh में देखने और केस स्टडी करने के बाद अब हम देखेंगे Uttar Pradesh में बुलेट पॉइंट्स में और भी कुछ चीजें ऐसी रह गई जिसको मॉडर्न हिस्ट्री के सेक्शन में हमें कवर अप करना है और उसका एक्सप्लेनेशन भी साथ में देता रहूं। तो चलिए आइए देखें लेक्चर नंबर थर्टीन में कि कौन-कौन से सेक्शन अब हमें पढ़ने। तो पहला पॉइंट अगर देखिए, इस पॉइंट को समझते हुए चलेंगे, नोट्स बनाते हुए। 1861 में जैसे ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति खत्म होती है, क्राउन के हाथ में पावर जाती है। 1861 में शिवदयाल साहा ने एक राधा स्वामी सत्संग स्टैब्लिश किया। राधा स्वामी सत्संग एक्चुअली हिंदू धर्म के, अ, कीर्तन, अ, या उनके उत्थान और उनके जो पुराने ट्रेडिशन कल्चर बचे रह गए थे उनको अब डेवलप करने के लिए उठाया। और ये कहाँ शुरू हुआ तो बताएंगे कि ये आगरा में शुरू हुआ। एक नंबर का क्वेश्चन आपका प्रिपेयर होता है। ये बुलेट पॉइंट्स आपके टू द पॉइंट होंगे। जो जो Uttar Pradesh में घटनाएं घटी उसका कलेक्शन मैंने आपको समझाना है और सीधे सीधे आपके एग्जाम में एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। चलिए, स्वामी दयानंद सरस्वती, जिनका पुराना नाम मूल शंकर तिवारी था, मूल शंकर तिवारी था, इन्होंने कहा कि वेदों की ओर लौटो, go back to Vedas, go back to Vedas इन्होंने कहा। कहते हैं, अ, यही है दयानंद सरस्वती जिन्होंने सत्यार्थ प्रकाश लिखी थी।
सत्यार्थ प्रकाश। कहते हैं दयानंद सरस्वती ने एक और चीज करी, शुद्धिकरण आंदोलन चलाया। शुद्धिकरण आंदोलन क्या होता है तो बताएँगे, शुद्धिकरण आंदोलन एक तरह का पर्ज होता है, कैथार्सिस होता है, पर्ज में शुद्ध कर देते। जो मुस्लिम लोग कन्वर्ट कर दिए गए थे, जो हिंदू लोग मुस्लिम में कन्वर्ट कर दिए गए थे, उन सारे लोगों को वापस हिंदू बनाने का काम था शुद्धिकरण आंदोलन। याद जरूर रखिएगा, इनके किए हुए कृत्यों को क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछता है। क्यों ये उत्तर प्रदेश के संदर्भ में इंपॉर्टेंट हो गया? तो अपने दयानंद सरस्वती जो आर्य समाज की स्थापना करते हैं वो मुंबई में करते हैं, लेकिन इसका फैलाव उत्तर प्रदेश तक भी होता है। याद जरूर रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनके बारे में भी मैंने बहुत सारी चीजें बताई हुई। चलिए अगर हम बात करें भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र भारतेंदु युग के नाम से भी जाने जाते हैं। हिंदी लिटरेचर को खासतौर पे हिंदी हमारी खड़ी खड़ी बोली हिंदी कहाँ बोली जाती है? उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश वाले सेक्शन में। तो इसलिए भारतेंदु हरिश्चंद्र की वजह से भी उत्तर प्रदेश क्या होता है, हिंदी लिटरेचर में एक इसका नाम आता है। कहते हैं इन्होंने पब्लिश करी कवि वचन साधु सुधा, कवि वचन सुधा नाम की एक किताब थी जिसको 1867 में इन्होंने पब्लिश किया, और हरिश्चंद्र मैगजीन भी इन्होंने पब्लिश करी, ठीक है, क्योंकि हरिश्चंद्र इनका नाम था, हरिश्चंद्र मैगजीन 1872 में वाराणसी से इन्होंने पब्लिश करी। और अभी भी हरिश्चंद्र विश्वविद्यालय आपको बनारस में देखने को मिलेगा। इनके नाम पर उत्तर प्रदेश में कई सारी चीजें, पार्क बने हैं, विद्यालय बने हैं, स्कूल बने हैं, ऐसी बहुत सारी जो है वो बिल्डिंग्स इनके नाम पर हैं, और बहुत सारी लिटरेचर भी आपको उत्तर प्रदेश पर मिल जाएगी इनकी। चलिए इनकी प्रोमिनेंसी समझ में आई, आइए हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला पॉइंट कहता है कि the present name of Mohammedan Anglo Oriented School, जो कि मैंने बताया था, ए ओ मुस्लिम इंटर कॉलेज, ठीक है, A O Anglo Oriented Muslim inter college, inter college था, लेकिन आगे चलकर 1857 में सर सैयद खान ने अलीगढ़ में इसका नाम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी रख दिया। अभी ये 1920 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम से जानी जाती है। चलिए, सर सैयद खान ने एक अलीगढ़ मूवमेंट चलाया था जिसमें मॉडर्न शिक्षा पर ज्यादा फोकस किया और मुस्लिमों के इस उत्थान के लिए ये चलाया था। कहां पर चलाया था? तो अलीगढ़, अलीगढ़ उत्तर प्रदेश के पास पड़ता है। चलो 1947 तक में अगर हम बात करें कि उत्तर प्रदेश में और कुछ हुआ तो बताएँगे उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की जो हर साल की मीटिंग बैठती थी, कुल मिलाकर 9 सेशंस बैठे हैं, और वो नौवों सेशन आपको याद रखने हैं। कुल मिला के कांग्रेस के 1885 से लेकर 1885 से एक सेशन हुआ, फिर 86 में, ऐसे ऐसे करते करते कुल मिलाकर 1947 तक में बहुत सारे सेशंस हो गए होंगे, कम से कम कुछ नहीं तो 60 से 70 सिटिंग तो हो ही गई। तो 60 से 70 सिटिंग में उनमें से 9 सेशंस कहां पर हुए हैं? तो बताएँगे कि भैया उत्तर प्रदेश में हुए, और वो कौन-कौन से जिले हैं वो आपको खुद याद करना है। कुछ तो मैं दिखा देता हूं, इंपॉर्टेंट जो है उनको याद रखिएगा।
Most of the three sessions of Indian National Congress जो है हुआ है वो कहां पर? इलाहाबाद में, लखनऊ में। ज्यादातर इलाहाबाद और लखनऊ में रिपीटेडली होता गया। इलाहाबाद में 1888 का हुआ था, उस समय प्रेसिडेंट तो जॉर्ज यूल, ये पहले अंग्रेज प्रेसिडेंट माने जाते हैं। 1982 में उमेश चंद्र बनर्जी, 1910 में जो चेयरमैन थे सर विलियम आ, क्या थे, वेडन वेडरबर्न थे। और जो लखनऊ में 1899 में हुआ है वो उसके प्रेसिडेंट थे रोमेश चंद्र दत्त। 1816 में जो हुआ है उसमें प्रेसिडेंट कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार। और 1900 1936 में जो हुआ है उस समय में उसके प्रेसिडेंट थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो कुल मिलाकर यही नौ सेशंस जो है आपको याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। कांग्रेस हर साल सेशन करती थी और ढेर सारे लोग वहां बैठते थे, कई बार आपस में झगड़ा हो जाता था, कई बार आपस में पैचअप हो जाता। झगड़े का सेशन जो है वो आपको सूरत अधिवेशन में लिखेगा मिलेगा 1907 का, और पैचअप का अधिवेशन जो आपको देखने को मिलेगा 1916 का लखनऊ पैक्ट के नाम से, ठीक है। कहीं कहीं पर आपको पूना पैक्ट भी मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसमें अपने गांधी जी और अंबेडकर के बीच में एक पैक्ट होता है, ठीक है। चलिए खैर by the way Lucknow pact इसलिए बता दिया क्योंकि उत्तर प्रदेश में आता है, इसमें 1916 में पैचअप होता है गरम दल और नरम दल का। चलिए अगर हम बात करें, गरम दल को हम एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं, नरम दल को हम मॉडरेट्स कहते हैं। चलिए पार्ट फ्रॉम इलाहाबाद और लखनऊ की बात करें, थ्री अदर सिटीज हैं उत्तर प्रदेश में जहां पर बड़े लेवल पर इंटरनेशनल कांग्रेस की मीटिंग हुई है। बनारस में भी हुई है, इस समय प्रेसिडेंट गोपाल कृष्ण गोखले थे, गांधी जी के राजनीतिक गुरु। कानपुर हुई है, तो बताएंगे कि सर कानपुर में कहां पर, तो बताएंगे कि सर उस समय चेयरमैन थी सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू हमारी सबसे पहली कौन थी, गवर्नर थी कि सीएम थी, पता करके बताइएगा। और 1925 में अगर बात करें, मतलब सबसे पहली लेडी सीएम या गवर्नर। चलो मेरठ में कौन थे उस समय, जेबी कृपलानी। कब थे, 1946 में, ठीक है। तो क्या याद रखना है, 1905 में बनारस में कौन था, गोपाल कृष्ण गोखले। कानपुर में भी कौन थे, सरोजनी नायडू। कब हुआ था, तो 1925। और मेरठ में कब हुआ था, 1916 में गोपाल कृष्ण जेबी कृपलानी थे, वो मेरठ में हुआ था। याद जरूर रखिएगा, ये तीनों उत्तर प्रदेश के प्रोमिनेंट शहर हैं। इलाहाबाद और लखनऊ के अलावा यहां पर भी मीटिंग हो चुकी है, वो नाइन सेशंस। चलिए खैर देखेंगे कि 1916 में कांग्रेस का मुस्लिम लीग के साथ क्या हुआ था, एक साइमल्टेनियस हुआ था जिसमें नरम दल और गरम दल भी मिल गए थे, और मुस्लिम लीग और कौन सा नेशनल, इंडियन नेशनल कांग्रेस भी आपस में पैचअप कर लेते हैं और इसीलिए 1916 का लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। दो तरह के पैक्ट हुए, मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल कांग्रेस भी एक साथ हो गए और दूसरा नरम दल गरम दल भी मिल गए। 1916 का मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों हुआ ऐसा हुआ था, चलिए मैं इसका बैकग्राउंड बताऊं। 1914 से 1918 के बीच में युद्ध हो रहा था, विश्व युद्ध। सब डरे सहमे थे, अंग्रेज उधर इन्वॉल्व थे, किसी तरह का फूट और कूटनीति नहीं डाल पा रहे थे। इधर इन लोगों को भी मौका मिल गया कि हम दोनों मिल जाते हैं। 14 और 16 के बीच में, सोलह, 1916 में लखनऊ पैक्ट होता है। This conference was famous Congress League agreement. मैंने कहा था ना पैक्ट हो जाता है और कांग्रेस कन्विंस्ड हो जाती है। और किस समय में, इस समय में कौन जो है हेड होता है, तो बताएंगे अंबिका चरण मजूमदार उस समय में हेड होती है। चलो नवंबर की बात करें, 1928 में साइमन कमीशन आता है। चलिए मैं बता दूं, 1916 में एक और घटना घटी थी, आपने सुना होगा, मदन मोहन मालवीय ने एनी बेसेंट के माध्यम से, उनके सपोर्ट से 1916 के करीब में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कन्वर्ट कर दी। ठीक है, सेंट्रल हिंदू विश्वविद्यालय जो था उसको बनारस हिंदू विश्वविद्यालय कर दिया गया। ये भी बनारस में ही है। आज भी यहाँ पर बीएचयू के लिए आप सीयूईटी के माध्यम से फॉर्म भर के एडमिशन लेते हैं और ये बड़े लेवल का हब है पढ़ने का, टॉप 5 में आता है स्कूल्स, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में। यहाँ विदेशों से भी लोग पढ़ने आते हैं, हर तरह की पढ़ाई यहाँ पर होती है। चलिए नवंबर में भी एक घटना घटी 1928 में, साइमन कमीशन आया। इस समय में लाला लाजपत राय ने उसको बाइकआउट किया, ये लखनऊ में बाइकआउट किया था और आगे चलकर पंडित जवाहरलाल नेहरू इसको लीड कर रहे थे। लेकिन याद रखिएगा बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लाला लाजपत राय को गो बैक साइमन पे लाठी पड़ी थी, लेकिन लीडर लाला लाजपत राय नहीं थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता और लीडरशिप में यह विद्रोह हो रहा था 1928 में। और आगे चलकर रावी नदी के तट पर, कहते हैं ना, रावी नदी के तट पर नेहरू जी ने क्या किया, स्वतंत्रता का एक झंडा लहरा दिया था। चलिए खैर बाय the way वो अगले इतिहास का पार्ट है, हमें यूपी को फोकस करते हुए रखना है। साइमन कमीशन को हम लोग व्हाइट कमीशन भी कहते थे। इसमें यह कहा गया था कि जो सारे लोग जो भी होंगे कमीशन के सदस्य जो भी बैठेंगे सब अंग्रेज होंगे, तो हम लोगों ने इसी चीज का विरोध किया था। ठीक है, और यहीं से भगत सिंह जैसा एक नेता हमें मिलेगा जो देखता है कि कैसे साइमन कमीशन में लाला लाजपत राय को लाठी सिर पर मारकर मार डाला गया। लाला लाजपत राय का स्टेटमेंट यहां पर लखनऊ पर आता है कि मेरे सिर पर पड़ी हुई एक एक लाठी अंग्रेजों के ताबूत की कील बनेगी। चलिए और फिर आगे हम देखते हैं कल क्या हुआ। तो 1918 में गौरी शंकर मिश्रा नारायण देव द्विवेदी और मदन मोहन मालवीय ने, मैंने क्या कहा था, एक किसान सभा फॉर्म करी थी, जिसमें बाबा रामचंद्र देव भी जुड़ते हैं और उसका नाम अवध किसान सभा कर देते हैं। ये बता चुका हूं मैं। आइए आगे 1923 में क्या हुआ तो बताएंगे। देखिए जैसा कि आप अभी आपने उन्होंने देखा होगा एक टाइमलाइन चल रही है। कब से टाइमलाइन शुरू की है मैंने? अठारह के बाद इकसठ में, फिर आगे चलकर आपने देखा बहत्तर में, ठीक है, 67 में, उसके बाद हमने देखा 75 में, फिर आगे चलकर हमने एक टाइमलाइन देखी 1947 में, ठीक है, बहत्तर के बाद हम लोगों ने देखा कि 88 में कुछ हुआ, फिर बानवे में कुछ हुआ, फिर उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे में हुआ, फिर 1910 में हुआ, और ये टाइमलाइन आगे बढ़ी, 1905 में कुछ हुआ, फिर आगे बढ़ते हैं हम देखते हैं 1916 में कुछ हुआ, फिर 1918 में कुछ हुआ, फिर 1928 में कुछ हुआ। मतलब एक सिस्टमेटिक टाइमलाइन चल रही है कि क्या-क्या हुआ यूपी में इस दौर में। तो आइए हम देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या कि 1923 में जिस समय में गांधी जी जेल चले गए, चौरी चौरा वाला कांड मैंने बताया था, वहां से देखते हैं कि चित्तरंजन दास नाम का और मोतीलाल नेहरू के नाम के दो प्रोमिनेंट लीडर आते हैं। इन्होंने इलाहाबाद में, ठीक है, क्या शुरू किया? स्वराज पार्टी शुरू करी। चलिए इसको समझिएगा। जब कांग्रेस में गांधी जी ने वापस ले लिया अपना वो क्या बोलते हैं आंदोलन, क्या नाम था आंदोलन का, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, और जेल चले गए। उसी समय में लोगों को कांग्रेस से नाराजगी हुई और इन्होंने अपनी खुद की वो बनाई एक कांग्रेस। कांग्रेस का मतलब होता है गठन, एक असेंबली, और उसका नाम दिया स्वराज पार्टी। एंटी कांग्रेस रही थी ये, एक्चुअली कांग्रेस के खिलाफ ही बनाया था इन्होंने। दो लोग थे, पिता जो थे मोतीलाल नेहरू, ये स्वराज पार्टी बनाए, और जो पुत्र थे वो कांग्रेस की तरफ थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और मोतीलाल नेहरू का सपोर्ट कर दिया था किसने? देशबंधु, इनका नाम था Chittaranjan Das. The first conference of the Community Party of India was held in Kanpur. और दिसंबर 1925 में पेरियार के अंडर में सबसे पहली बार, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है हमारा 23 के बाद 25 में, इस समय में गांधी जी ने बेलगाम का अधिवेशन कंप्लीट कर लिया था और अगले साल, ठीक अगले साल 1925 में पेरियार के अंडर में पहली कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की पहली बैठक होती है, फर्स्ट कॉन्फ्रेंस होती है, कहां पर? अपने यूपी के कानपुर में। कम्युनिस्ट पार्टी क्या होती है? अपनी खुद की एक कौम, उसको लेकर अब हम लोग एक्टिव हो गए, कांग्रेस को नजरअंदाज कर रहे थे। हमने स्वराज पार्टी बनाई कांग्रेस के खिलाफ, कम्युनिस्ट पार्टी बनाई कांग्रेस के खिलाफ, क्योंकि कांग्रेस में गांधी जी ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया था। गांधी जी से मैं सीख रहे थे गोपाल कृष्ण गोखले के अंदर में, उनको गुरु मान लिया और जेल चले गए, और अभी ये थोड़ा सा राजनीति से कट गए थे।
चलिए, यूनाइटेड प्रोविंसेस जिसको हम Uttar Pradesh भी कहते हैं, ये मैं बता चुका हूँ पिछली क्लासेस में, मेरे इंट्रोडक्शन क्लास में भी आपने ये देखा होगा। यूनाइटेड प्रोविंस जो है, ठीक है, एडजॉइनिंग एरिया ऑफ लखनऊ, यहाँ पर क्या चल रहा था, एका आंदोलन, मैंने बताया था कौन लोग थे पीछे वाली क्लासेस में, 1920-22 में ऐसा चल रहा था, सारे फार्मर्स एक साथ हो गए और मदारा पासी के साथ एक और बंदा था शिवनारायण, याद होगा। चलिए 1942 में क्या हुआ, 22 से 20 से लेके 22 तक में तो बहुत से आंदोलन हुए। चलिए मैं बता देता हूँ, सीधे 42 नहीं आते हैं, वैसे आगे चलकर जो है वो डिटेल दिया होगा, ठीक है, नहीं दिया है तो मैं आपको बता देता हूं क्या हुआ था, समझिएगा समझिएगा। उन्नीस सौ बीस बाईस में हमारा क्या हुआ, चौरी चौरा कांड हुआ, गांधी जी राजनीति छोड़ दिए, फिर काफी दिन तक राजनीति में नहीं आए, लेकिन गांधी जी फिर 1930 के करीब में दांडी मार्च, आपने सुना हो, दांडी मार्च अपने Uttar Pradesh से रिलेटेड नहीं है, लेकिन कहते हैं कि गांधी जी ने नमक तोड़ो कानून अपनाया और अंग्रेजों के खिलाफ एक फिर से आवाज उठा दी, ठीक है। और 1919 में जलियांवाला बाग का भी हत्याकांड हुआ था, जिसके खिलाफ गांधी जी ने आवाज उठाई थी, जो मैंने पीछे बताया होगा आपको कि 1920-21 में उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाई जलियांवाला बाग के हत्याकांड के बाद। चलिए 1930 में दांडी मार्च तो किया ही किया इन्होंने, नमक का कानून तोड़ा, इसके अलावा इनका नाम दिया सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट रही है ये। इस पे गांधी जी ने जो है एक कहा कि हम बहुत ही सविनय इज्जत से अवज्ञा करेंगे, आपकी बात नहीं मानेंगे और एक आंदोलन चलेगा, तो इसी को नाम दिया सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट। और इसी समय में लॉर्ड इरविन ने गांधी जी के पास समझौता भिजवाया कि देखो गोलमेज सम्मेलन, राउंड टेबल मीटिंग हो रही है, पहली वाली होगी, दूसरी वाली होगी, तीसरी वाली होगी। गांधी जी पहली वाली में नहीं गए, तीसरी वाली में नहीं गए, केवल दूसरी वाली में गए थे, वो भी लॉर्ड इरविन के कहने पर। और लॉर्ड इरविन और गांधी जी के बीच में एक समझौता होता है, ठीक है। उसी समझौते के तहत गांधी जी उस मीटिंग में जाते हैं और मीटिंग, राउंड टेबल मीटिंग वहां बाहर होती है विदेश में। खैर चलो उस मीटिंग को करके आते हैं, फिर गांधी जी नाराज होते हैं तो सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट जो बीच में रोक देते हैं, फिर से शुरू करते हैं civil disobedient movement part two, civil disobedient movement के नाम से सेकंड, जब वो अपनी सेकंड गोलमेज सम्मेलन करके आते हैं और नाराज हो जाते हैं अंग्रेजों की नीति से, और नाराज हो जाते हैं वो भीमराव अंबेडकर से, क्योंकि भीमराव अंबेडकर तीनों मीटिंग करते हैं और उन्होंने अंग्रेजों को एक, एक बुद्धि दे दी कि हम दलित लोग अलग हैं, हम लोग के साथ अच्छा व्यवहार नहीं होता और ये लोग अलग हैं, ये बड़े लोग हैं। अंग्रेजों ने वो नींव पकड़ ली और फूट डालो और शासन करो की नीति के तहत अलग से दलितों के चुनाव के लिए बात करने लगे थे। लेकिन गांधी जी और जो अपने थे भीमराव अंबेडकर, ये दोनों मिलकर एक बैटिंग मीटिंग करते हैं, दोनों में आपस में पैचअप होता है कि अंग्रेज़ों को ये सब बात नहीं बतानी है, वो सब इसमें गलत तरह से फूट डाल देंगे। और वो पैक्ट का नाम होता है पूना पैक्ट। चलिए खैर, आगे देखते हैं, इसी समय में क्या हुआ? सिविल सिविल डिसओबीडियंट मूवमेंट हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसी में फिर पूना पैक्ट होता है, फिर आगे चलकर क्या होता है? बहुत सारे और भी मुस्लिमों से प्रॉब्लम आती है, लेकिन इसमें उत्तर प्रदेश अभी कहीं सेंट्रलाइज नहीं है, इसलिए हम हल्का सा जानकर आगे बढ़ेंगे। फिर हम देखते हैं कि सीधे अब कहाँ पर उत्तर प्रदेश फिर से सामने आया। तो जब देख लिया हम लोगों ने 1935 का, कहते हैं 1935 का एक भारत शासन अधिनियम आ गया। अब इस अधिनियम को लेकर बड़ी इश्यूज़ हुई। उधर से मुस्लिम लीग पाकिस्तान को लेकर मांग करनी शुरू कर दी। इधर कांग्रेस वाले भी समझ नहीं पा रहे थे कि ये कैसा द्वैत शासन, ये कैसा हस्तांतरित सब्जेक्ट है। तो इन सारी चीज़ों को लेकर पावर को अपने कंट्रोल में रखने के लिए सब लोगों ने एक साथ फिर से विद्रोह किया और 1940 का cabinet mission, Cripps mission, cabinet mission, ये सब देखते देखते सबको समझ में आ गया कि अब अंग्रेज़ ज़बरदस्ती हमारे ऊपर शासन करना चाहते हैं, चलो फिर से विद्रोह करें अठारह की क्रांति के जैसा। और अगला विद्रोह शुरू होता है और वो कहा जाता है 8 अगस्त को 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू, कि भैया अब अंग्रेज़ों भारत छोड़ो, अब ना हमें क्रिप्स मिशन चाहिए, ना कैबिनेट मिशन चाहिए, ना भारत शासन अधिनियम चाहिए, और ना ही किसी तरह का तुम्हारा रूल रेगुलेशन, तुम्हारी जनरल असेंबली नहीं चाहिए, तुम्हारा संसद भवन नहीं चाहिए, तुम्हारी किसी तरह की board of controllers, court of directors या वायसराय नहीं चाहिए, लॉर्ड गवर्नर जनरल अब हमें नहीं चाहिए, अब तुम लोग बस भारत छोड़ो। और दिल्ली चलो अभियान शुरू हो गया। जैसे ही अंग्रेज़ों भारत छोड़ो हुआ, अंग्रेज़ों ने ऑपरेशन ज़ीरो आवर शुरू किया। ज़ीरो आवर के तहत जितने प्रोमिनेंट लीडर्स थे उनको हाउस अरेस्ट कर दिया गया, डिटेंट कर दिया गया। कुछ लोगों को जेल में डाला, कुछ लोगों को उन्हीं के घर में बदला, कुछ लोगों को आगा खां पैलेस में, कुछ लोगों को यरवदा जेल में, कुछ लोगों को पूना पैलेस में, तरह जगहों पर बंद कर दिया गया। तो लीड करने के लिए कोई लीडर बना नहीं, ऑपरेशन ज़ीरो आवर हो गया, कम समय के अंदर सबको जेल में डाल दिए। तो उसी समय में 8 अगस्त में प्रोमिनेंट प्रोमिनेंट लीडर आए। गांधी जी के अंडर में तो ये आंदोलन शुरू हुआ। गांधी जी एक नारा भी दिया कि डू और डाई, करो या मरो, और पूरी की पूरी कांग्रेस को अंग्रेज़ों ने डिटेंट कर दिया। All India National Congress conversation convention शुरू हुई बंबई में, और इसी समय में अरुणा आसफ अली, जयप्रकाश नारायण और ऐसे बहुत से प्रोमिनेंट लीडर जो है बाहर आते हैं, ठीक है, और इस आंदोलन को लीड कर रहे होते हैं। उस समय अरुणा आसफ अली सबसे मुख्य रूप से सामने आए। क्यों क्यों और बड़े लीडर कहाँ थे? तो बताएँगे उनको जेल में बंद कर दिया, उनको ऑपरेशन ज़ीरो आवर के तहत डिटेंट कर दिया गया। जान रहे थे कि जितने बड़े लोग हैं वो जनता को भड़काएँगे, इसीलिए कांग्रेस के सारे लीडर्स को जेल में डाल दिया गया। चलिए आगे देखें, during the Quit India movement Gandhi ji was kept in Aga Khan Palace.
पूना के पैलेस, आगा खां पैलेस में गांधी जी को बंद कर दिया गया। जवाहरलाल नेहरू को क्या किया, नैनी सेंट्रल जेल में डाल दिया गया इलाहाबाद में। और इसी समय में सारे प्रोमिनेंट लीडर गायब, लेकिन फिर भी ये आंदोलन सफल रहा। 1942 का आंदोलन अरुणा आसफ अली के अंडर में, और कुछ अंडरग्राउंड होकर रेडियो से भी संचालन लोगों को भड़का रहे थे, जगा रहे थे कि लड़ो, उठो, जागो। चलो, अगस्त 1916 में आठ दिन बाद masses struggle broke out in the favour of quit India movement. और इसी समय में महिलाएं भी क्या करती हैं, भाग ले लेती हैं, मजदूर भाग लेते हैं, किसान, मध्यम वर्ग और अमीर वर्ग, पढ़े लिखे वर्ग, युवा, क्रांतिकारी सब उतर गए इसमें। और फाइनली क्या हुआ, as a result Chittu Pandey के अंडर में नेशनल गवर्नमेंट बनाई गई बलिया में। नेशनल गवर्नमेंट क्या है तो मैं बता दूं, बलिया एक ऐसा राज्य है, शहर है जहां पर पहली बार पैरेलल गवर्नमेंट मिला। पैरेलल गवर्नमेंट यही होती है पैरेलल गवर्नमेंट, जिसमें हम बिल्कुल अंग्रेजों के बराबर सरकार चलाएंगे। इसी को हमने कह दिया नेशनल गवर्नमेंट। अब तो हम अधिकारी बनाएंगे, हम आर्मी में रखेंगे, हमारी फंडिंग हम खुद से कलेक्ट कर लेंगे और हमें अपने अधिकारी चुनने, हमें नेता होंगे, हमारे ऑफिसर होंगे, हमारा सेक्रेटेरिएट होगा और हम अकेले अपनी दुनिया, अपना सरकार चला लेंगे। तुम अंग्रेज लोगों की कोई जरूरत नहीं। यही एक खतरनाक लेवल पर अपने Uttar Pradesh में एक पैरेलल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट उभर कर सामने आता है। मेरी बात समझे? चलिए और हम देखते हैं आगे क्या हुआ। तो बताएंगे कि क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में, क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में 1982 के समय में बलिया क्या हो जाता है, सबसे बड़े लेवल पर कॉलोनियल अथॉरिटी के रूप में सामने आता है। और इंडिपेंडेंट एडमिनिस्ट्रेशन, जिसको हमने क्या नाम दिया, चित्तू पांडे के अंडर में बलिया एक बागी बलिया के रूप में जाना गया और फाइनली एक पैरेलल गवर्नमेंट चला, जिसको हम क्या कहते हैं, इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट में सबसे पहला तमाचा अंग्रेजों को यह मारा गया कि तुम किस दम पर यहां पर हो। अगर तुम ये सोच रहे हो कि हम सरकार चला रहे हैं तो हम बलिया में बैठकर अपनी फंडिंग के साथ, अपने ऑफिसर्स, पढ़े लिखे लोगों के साथ सरकार चला सकते हैं। और यहां पर Uttar Pradesh का एक पावर फिर से दिखा हमें कि ये बैठे बैठे घर से चित्तू पांडे के अंडर में बिना किसी फंडिंग के, बिना किसी बहुत ज्यादा हाई क्वालिफिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन आर्मी के, इन्होंने एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाकर दिखा दी। चलिए, और इस तरीके से फाइनल क्या होता है हमारा, इंडिपेंडेंट खत्म होती है, इंडिपेंडेंट मिल जाती है। अंग्रेज समझ जाते हैं 1942 के बाद कि भारत छोड़ना पड़ेगा। और उसी दौर में एक और चीज हुई, उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में एक युद्ध चल रहा था जिसको हम बोलते हैं वर्ल्ड वॉर सेकेंड। और अंग्रेज पूरी तरह से, पूरी तरह से अंग्रेज युद्ध में इन्वॉल्व हो चुके थे। हिटलर पूरी तरह से इनके ऊपर हावी हो चुका था। हिटलर जीत भी जाता अगर अमेरिका इंटरफेरेंस नहीं करता। इसी का इंटरनेशनल लेवल का फायदा उठाते हुए इंटरनेशनल लेवल का फायदा उठाते हुए फाइनली क्या करते हैं हम, विश्व युद्ध में बिजी हुए इंग्लैंड के खिलाफ क्विट इंडिया मूवमेंट करते हैं और 1947 तक हमें आजादी मिल जाती है। एटली की घोषणा आती है, माउंटबेटन का मैनिफेस्टो डिक्लेरेशन आता है और फाइनली हमें आजादी मिल जाती है। अब आजादी के बाद क्या होता है तो बताएंगे कि 12 जनवरी 1950 को यूनाइटेड प्रोविंसेस, जिसको हम उत्तर प्रदेश कहते थे, उसका नाम रख दिया गया अब, क्योंकि अब यूनाइटेड प्रोविंसेस में अंग्रेज चले गए, अब उत्तर प्रदेश असली रूप में आया उत्तर प्रदेश के नाम से। कहते हैं कि इसके बाद इसको रीयूनाइट किया गया है, तो वो किया गया है जहां तक मुझे याद है 1956 में। मेरी पिछली क्लासेस में आपको बताया था मैंने। उत्तर प्रदेश का नाम तो नाम आ गया, ठीक है, 12 जनवरी 1950 को यूनाइटेड प्रोविंस खत्म करके उत्तर प्रदेश बन गया। फाइनली 1956 में इसको रीयूनाइट किया जाता है, ठीक है, और तब जाकर फाइनल अपना अभी वाला उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद यहीं पर हरित क्रांति शुरू हुई उन्नीस सौ इक्यानवे में, इक्यावन में पहली हरित क्रांति आजादी के बाद शुरू हो गई। गणतंत्र दिवस लागू हो गया, संविधान लागू हो गया, संविधान बनाने में भी बहुत सारे उत्तर प्रदेश के लोगों ने मदद करी और फाइनली अब हम उन्नति की राह पर चल देते। चलिए, कहते हैं कि 2000 में भी उत्तर प्रदेश से सेपरेट हुआ था, 13 अलग डिस्ट्रिक्ट लेकर उत्तराखंड बना, ये भी मैंने पिछली क्लास में बताया था। उत्तर प्रदेश में 8 प्राइम मिनिस्टर अभी तक आए हैं जो उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, ठीक है। उन आठों प्राइम मिनिस्टर के नाम ढूंढिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आफ्टर इंडिपेंडेंस पहली गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश की जो बनाई वो बनाई सरोजिनी नायडू ने, पहली चीफ मिनिस्टर थी। और गोविंद वल्लभ पंत जो थे क्या थे, और Purushottam Das Tandon became the first speaker of assembly. Current president Shri Ramnath Kovind भी कहां से हैं, उत्तर प्रदेश से हैं, याद जरूर रखिएगा। ये पहले जो है वो क्या थे, दलित नेता के रूप में हमें सामने मिलते हैं, ठीक है। और अगर मैं कहूं सुचेता कृपलानी कौन थी, तो बताएंगे कि हमारी सबसे पहली कौन थी, गवर्नर, लेडी गवर्नर के रूप में उत्तर प्रदेश के रूप में सामने आती सुचेता कृपलानी। अब बाकी पोस्ट इंडिपेंडेंस वाला सेक्शन है, इसमें कुछ लोग हैं प्रोमिनेंट। देखिए जैसे जैसे मैंने नाम बताया सुचेता कृपलानी, ठीक है। हम पोस्ट इंडिपेंडेंट भी इसको आज ही खत्म करके खाली होते। चलिए सभी तैयार हो जाइए। पोस्ट इंडिपेंडेंस में मतलब आजादी के बाद उत्तर प्रदेश का क्या रोल रहा है, तो अभी जो उत्तर प्रदेश मैंने कहा था 1956 की बात, the rise of importance freedom fighters on the national scenario, Shri Lal Bahadur Shastri मिले, श्री जवाहरलाल नेहरू मिले, श्रीमती इंदिरा गांधी मिली, श्री चरण सिंह मिले, चौधरी चरण सिंह, श्री चंद्रशेखर मिले हमें, और भी ऐसे फ्यू इंपॉर्टेंट नेम्स जो हैं हमें याद रखने हैं जो कि उत्तर प्रदेश की तरफ से इंडियन फ्रीडम फाइटर के रूप में लड़ाई करते हैं और प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट को पाते हैं, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें इंडिपेंडेंट के बाद पहले चीफ मिनिस्टर जो कौन थे, ये एक बार ये हमने पढ़ लिया है वैसे, फिर भी देख लीजिए, हो चुका है कंप्लीट। उत्तर प्रदेश का मॉडर्न हिस्ट्री भी हम लोगों ने पढ़ा, तो एक बार आप इसको मैं सजेस्ट करूंगा कि पढ़िएगा, हल्का सा मैं टच कर देता हूं, ठीक है।
नॉर्दर्न प्रोविंस के मतलब उत्तर प्रदेश के जो सबसे पहले चीफ मिनिस्टर थे गोविंद वल्लभ पंत थे। जो पंत जी थे वो बड़े पढ़े लिखे और जवाहरलाल नेहरू के बड़े क्लोज थे। जवाहरलाल नेहरू कौन थे? फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। वो दोनों मिलकर जो है कांग्रेस पार्टी की स्थापना करते हैं और उत्तर प्रदेश की डेवलपमेंट में लग जाते हैं और इस तरीके से अच्छी रेपुटेशन बन जाती है। लखनऊ में नेहरू जी का क्या है, दिल्ली बुला लिया जाता है नेहरू जी को, वहाँ कैपिटल में वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट बनाते हैं नेहरू जी और क्या करते हैं, आगे चलकर बड़े लेवल पर डेवलपमेंट की तरफ बढ़ जाते हैं। आगे चलकर हम बताएं, बताएं डॉक्टर संपूर्णानंद जो थे ये क्लासिसिस्ट संस्कृत स्कॉलर थे, ये पॉलिटिक्स में भी आते हैं और उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स जो पीछे रह गई थी इसको भी क्या करते हैं, सही करते हैं। आगे चलकर कमलापति त्रिपाठी जो है उत्तर प्रदेश में और सीबी गुप्ता, ये लोग मिलकर इसको अपनी उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स को सही करते हैं। संपूर्णानंद जो कि संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय के नाम से भी प्रसिद्ध है, भारत में बनारस में आपको देखने को मिल जाएगा। उन्होंने रिजाइन किया एज अ सीएम, ठीक है, और sent to Rajasthan as a governor of Rajasthan. मतलब यहीं के सीएम रिजाइन करके, क्योंकि राजस्थान उस समय पिछड़ा हो गया था, उत्तर प्रदेश तो चलो हरित क्रांति की वजह से चमक गया, कृषि की वजह से चमक गया, तो एक पढ़े लिखे विद्वान को भेजा जाता है कि तुम जाओ राजस्थान को संभालो। Paving the way of Gupta and Tripathi to become the chief minister. इस तरीके से गुप्ता और त्रिपाठी जो पहले पीछे मैंने बताया वो चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं, उनको भेज दिया जाता है राजस्थान पर, उनकी पोस्ट खाली होती है, उनकी जगह पर ये आ जाता है। और सुचेता कृपलानी के बारे में आपको पढ़ना है, देख लीजिए किस सन में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि किस सन में सुचेता कृपलानी हमारी क्या बनी, फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर बन जाती है। फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर कौन थी? तो सरोजनी नायडू, एक्चुअली वो गवर्नर लिख लेना, वो थोड़ा पीछे गड़बड़ था, याद रखिएगा। 1963 में कब तक, 1965 पूरा अपना कंप्लीट करती है। आगे चलकर चंद्रभानु गुप्ता भी मिलते हैं हमें, आफ्टर हर चंद्रभानु गुप्ता आते हैं जो कि चीफ मिनिस्टर का पोस्ट संभालते हैं। Lakshmi Raman Acharya as a finance minister रहते हैं उस समय, ठीक है। फाइनली हमने एक और चीज देखा कि चौधरी चरण या Charan Singh from the Congress with a small set of legislator, ये भी क्या करते हैं, आगे चलकर बड़े लेवल की पोस्टिंग संभालते हैं। और फाइनली हमारा ये उत्तर प्रदेश वाला सेक्शन कंप्लीट हो जाता है और धीरे चलकर कांग्रेस और नॉन कांग्रेस आते हैं और ये चैप्टर कंप्लीट। ये लास्ट पेज है, इसको पढ़ जाइए और फाइनल हम इस सेक्शन को कंप्लीट करते हैं।
तो अब ये राजनीतिक पहलू टच करेंगे जो कि उत्तर प्रदेश के इतिहास से ही संबंधित है, बट ये राजनीतिक पहलू है और इस तरीके से हमारा पूरा मॉडर्न हिस्ट्री भी उत्तर प्रदेश को ध्यान में रखते हुए कंप्लीट होता है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको बुक के माध्यम से थोड़ली रिवीजन करते हैं और मेरी ये वीडियो को दोबारा पढ़ते और हाथ से नोट बनाते हुए पढ़िए। जो टॉपिक जब भी हम पढ़ लेते हैं उसको अपनी किताब से दोबारा पढ़कर और अपनी नॉलेज को कंसोलिडेट कीजिए। और अगली क्लास में अब हम लोग जो भी मिलेंगे वो, अ, एक डिस्कशन या फिर मैं कभी आप लोगों के लिए एक एमसीक्यू का क्वेश्चन लेकर आऊंगा जिसमें हम लोग बहुत सारे ऐसे सेक्शंस पढ़ेंगे, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस जो मैंने पढ़ाया उसका एक टेस्ट होगा, ठीक है। तो सभी जितना पढ़ाया गया उसको रिवीजन कीजिए। एंशिएंट मॉडर्न मेडाइवल में उत्तर प्रदेश का एक झलक के रूप में मैंने आपको दिखाया कि कैसे प्रोमिनेंसी बनी रही लास्ट तक और कैसे उत्तर प्रदेश का पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद भी ढेर सारे प्राइम मिनिस्टर देना, सीएम देना और भी जो है गवर्नर देना और बड़े लेवल पर इन्होंने कैसे उत्तर प्रदेश को निखारा। और आज भी उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्यनाथ जी के हाथ में बहुत सुरक्षित है, बहुत डेवलप कर रहा है और आगे भी हम उम्मीद करेंगे कि उत्तर प्रदेश ऐसे ही प्रोमिनेंटली अपने, अ, जो है रिस्पेक्ट को, अपनी कल्चर, सिविलाइजेशन, मर्यादा को मेंटेन करते हुए आगे बढ़ता रहे। याद रखिएगा एक चीज सभी को अंत करते समय मैं बताऊं, हमें उत्तर प्रदेश पढ़ते समझते समय कम से कम सात बातों का ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश का सोशल एस्पेक्ट, उत्तर प्रदेश का इकोनॉमिकल एस्पेक्ट, जब भी आप पढ़िए तो ध्यान रखिए कि इसका political aspect, geographical aspect, historical aspect और साथ ही साथ, अ, अगर हम बोलें तो इसका cultural aspect, religious cultural tradition कह दो। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश का आपने सुना होगा साइंस एंड टेक में क्या रोल है, इन्वायरमेंट में क्या रोल है और ग्लोबल स्तर पर उत्तर प्रदेश क्यों जाना जाता है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है, तब जाकर आपकी प्योर प्रिपरेशन कंप्लीट होती है। तो चलिए इसी के साथ हम अपनी जो है वो कहानी खत्म करते हैं। अब नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, बाय बाय।